असलाम आलेकुम दोस्तों, कैसो वाप सो सौधिय रभिया में, प्रोफेशन वेरिफिकेशन टेस्ट उन लोगों का हो रहा था जो सौधिय रभिया के अंदर में हैं नए विजा पे जो लोग काम करने के लिए जा रहे थे सौधिय रभ उनका फिलहाल नहीं हो रहा था देखे, प्रोफेशन वेरिफिकेशन टेस्ट के उपर मैंने बहुत सारा वीडियो बना हुआ है मेरे चैनल पे उसके लिए सेपरेट एक प्लेलिस्ट है आप वो वीडियो को देखोगे तो प्रोफेशन वरिफिकेशन टेस्ट क्या है और यह क्यों जरूरी है गयर मुल्की लोगों के लिए जो सोधेरभ में काम करने के लिए जाएंगे या पिर हैं वो आपको पता चल जाएगा बहराल जिनको नहीं पता है मैं बता दो सोधेरभिया के मिनिस्ट्र फ्यूमन रिसोर्स एंड सोसल डवलप्मेंट के जो डाइरेक्टर हैं इंजिनर अल्राजी साहब उन्होंने एक स्टेट्मेंट दिया था 2019 में के सोधेरभ के अंदर में बहूत सारा अनिस्किल्ड वर्कर ह मतलब उन्हों पढ़े लिखे नहीं है काम सही से नहीं जानते और वो काम को कर रहे हैं यह सब को देखते हुए उन्होंने एक प्रोग्राम लॉंच किया जिसका नाम है प्रोफेशनल वरिफिकर संटेस्ट और विजन 2-0-3-0 के लेके सोधी हुकूमत का यह टार्गेट भी इसको लेकर के उन्होंने बहुत सारा रूल बनाया सौधी कॉंसिल का रूल बनाया टेक्निशन इंजिनियर जो लोग उस पोजिशन पे काम करेंगे उनको साइटिफिकेट दिखाना पड़ेगा मेंबर्सिप लेना पड़ेगा उसके बाद एक रूल रखा प्रोफेशनल व करना कंप्यूटर में तो यह दो नया नियम जो है बहुत बड़ा लागू किया सौधी हुकूमत ने जिसको लेकर के लोग इमेजिन नहीं किया थे अलाकि प्रोफेशन वेरिफिकेशन टेस्ट उतना हाड नहीं था अभी तो फिलाल बन है और कुछी प्रोफेशन का हो रहा और आपको तीनी बार चांस मिलता है तीन बार अगर आप फेल हो गए तो फिर आप काम नहीं कर सकते सौधी रभीया के अंदर आपको वहां से डिपोर्ट कर दिया जाता है तो बहराल यह कुछ प्रोफेशन के लिए लागू हुआ था और यह सिर्फ सौधी रभ के अंदर क लोगों के लिए लागू हुआ था जो लोग वहां पे काम कर रहे हलाकि मिनिस्ट्र फिमान रिसोर्स का यह भी टार्गेट था कि अब सौधी रभ के अंदर जो भी लोग काम करने आएंगे पहले हम उनका टेस्ट लेंगे उनके कंट्री में उसके वादी हम उनका वीजा इ आएंगे कुछ प्रोफेशन है जो मैं आगे में बताऊंगा वह प्रोफेशन के लोग आएंगे काम करने के लिए उनको पहले टेस्ट देना पड़ेगा पाकिस्तान में टेस्ट देने के बाद ही वह आसकेंगे सहुद्य यरभ में अब देखिए इंडिया के लिए भी लंबर है वेल्डर है एलेक्टिकल डिपार्टमेंट के जितना भी प्रोफेशन है सबका है और HVAC है तो फिलहाल फर्स्ट फेज लागू किया है सोधी के बाहर इंडिया में यह चार प्रोफेशन जो मैंने बताया यह काम में जो भी जाएगा अब सोधियर उनको पहले टे से मेरा भाय अभी जोब का तलाश कर उसका अगर सेलेक्शन हो जाता है यह काम में जो मैंने बताया तो उसको पहले टेस्ट किलियर करना पड़ेगा टेस्ट सेंटर के बारे में अभी कुछ बताया गया नहीं है लेकिन कुछ ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट होंगे जहापे एक नयारूल लागू हुआ यानि अब कोई फ्रोड वाला चीज नहीं हो सकता ओफिस वाले लोग कही पार इसा करते हैं कि बंदा इंट्रिव्यू नहीं देता उसका सेलेक्शन हो जाता है मतलब वो इसकिल्ट रहते हैं तो अब जो लोग जैनून रहेंगे इसकिल्ट रहे अलना कि जब उन्होंने और भी और सोडी के बाहर भी तब ही वो लोग काम कर पाएएगे इसके बाद एक अपटेट सौधी मुरूर से तरियोगा दिखते हैं आफि कि इंडिया में देखते होंगें आप रोड में जिसका इसका जानुवर दिखते रहता है लेकिन आपको रेर ही कोई जानुवर दीखेगा वहां पर ज्यादतर उट आपको देखने को मिलेगे तो ट्राफिक डिपार्टमेंट ने वार्निंग दिया है कि किसी का भी जानवर अगर रोड में आ जाता है जिससे ट्राफिक बादित होता है तो फिर 10,000 रियाल का जुर्मा न लगेगा इसके बाद एक और अपडेट मिनिस्टो फिमन रिसोर्स और सोसल डवलाप्मेंट के तरफ से है सौधी जेशन चल रहा है सौधी के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा काम दिया जा रहा है टीचर का जौब भी अब सौधी कर रहे है प्राइवेट स्कूल में कोई भी कम नहीं होना चाहिए यह कहा है मिनिस्टो फिमन रिसोर्स ने इसके बाद एक अपडेट इंडिया से कोवीड 19 से जुड़ा हुआ देखिए इंडियन एरपोर्ट में इंटरनेशनल पैसेंजर्स के लिए अभी रेंडमली कोवीड टेस्ट किया जा रहा पिछला वीडियो म और भी बढ़ सकता है कुछ एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि इंडिया में जनुवरी के बाद से कोवीड से हालात और भी बत्तर हो सकते हैं दुआ करिए आप लोग के सिचुएशन खराब ना हो तो ये थी आज की अपडेट जो मैंने आप लोग साथ में शेयर किया उम्म सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शक्रिया